नमस्कार, आज हम बात करेंगे एक टॉनिक के बारे में। तो ये एक bio stimulant है, ये सिंजेंटा का quantis नाम से आता है। तो इससे पहले अगर आप हमारे चैनल Kheti Ghar पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर एक वीडियो के बारे में अपडेट मिलता रहे, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो ये जो quantis है सिंजेंटा का, ये एक bio stimulant है, एक मतलब टॉनिक का काम करता है। अब इसके कॉम्पोजिशन के बारे में अगर बात करें तो ये अमाइनो एसिड, ऑर्गेनिक कार्बन और माइक्रोन्यूट्रिएंट से बना होता है। अब माइक्रोन्यूट्रिएंट्स मतलब एक तरह से मल्टी न्यूट्रिएंट कहिए। अब जैसे phosphorus, boron, nitrogen, organic nitrogen होता है, पोटेशियम, ये सब इसके अंदर होता है। तो इन सब का काम क्या है कि जैसे पौधा लगा हुआ है तो पौधा में अब न्यूट्रिएंट्स से ही तो उसमें फल बनता है। अब हमारे शरीर में क्या है, प्रॉपर मात्रा में न्यूट्रिएंट जा रहा है तब हमारा शरीर विकास कर रहा है। ठीक उसी प्रकार पौधा में भी जब प्रॉपर न्यूट्रिएंट जाएगा तब वो ठीक तरीके से विकास करेगा। अब देखिए पोटास का क्या लीड रोल प्ले करता है। जैसे पोटास इसमें रहता है तो वो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। तो जैसे फंगस लगना या कीट कीटों का प्रभाव होना तो वो सब कम हो जाता है। और जैसे ऑर्गेनिक कार्बन के बारे में जो बात किए थे तो ऑर्गेनिक कार्बन क्या होता है, जब आप खेत का खेत में लगभग साढ़े सात परसेंट ऑर्गेनिक कार्बन होना चाहिए। अगर उससे कम है तो आपका खेत रेत के समान है, बालू के समान है। तो उसमें क्या होता है, पौधा का वृद्धि ठीक से नहीं हो पाता है। अब आप सुने होंगे कि बलुआही मिट्टी है, तो उसमें यही होता है कि उसका ऑर्गेनिक कार्बन उसमें कम होता है। तो जब हम इसका इस्तेमाल करते हैं तो लीफ के थ्रू ये ऑर्गेनिक कार्बन को बढ़ाता है और फ्लावरिंग इससे अधिक बढ़ जाता है। अब अमाइनो एसिड का क्या काम है, ये प्रोटीन बनाता है, जो प्रोटीन सिंथेसिस होता है उसको बनाने में मदद करता है। तो इसके कारण जितना फूल फल होता है वो सब बनने लगता है। अब एक होता है पॉलिनेशन। पॉलिनेशन के माध्यम से ही हमारे खेत में फूल और फल दिखता है, तो ये पॉलिनेशन को भी बढ़ाता है। और सबसे खास बात है कि ये सस्ता में बेस्ट टॉनिक है। अगर प्राइस के बारे में बात करें तो सौ एम एल का quantis लगभग एक सौ बीस से एक सौ तीस रुपये में आपको मिल जाएगा। हर जगह वेरी करता है, लेकिन एक सौ बीस से एक सौ तीस के बीच आपको मिल जाएगा। तो अब बात करें कि इसका डोज क्या होने वाला है। तो इसका डोज है दो एम एल पर लीटर। हम जैसे स्प्रे कर रहे हैं तो आपके खेत में जितना भी पानी लगे उतना कैलकुलेट कर लेंगे और फिर दो एम एल पर लीटर के हिसाब से आप पानी में मिक्स करके तब आप स्प्रे कीजिए। तो अब क्या होता है, जैसे हम अभी बात किए कि ऑर्गेनिक कार्बन साढ़े सात परसेंट होना चाहिए, तो ये सबसे लीड रोल प्ले करता है इसमें। जैसे हम स्प्रे किए तो ये कार्बन का मात्रा को मेंटेन रखेगा, बैलेंस रखेगा। तो इससे क्या होता है, अब देखिए पीछे आप फूल पहले देखिए किस तरीके से इसमें फूल है। तो ये सब एक बड़ा एडवांटेज है इस दवाई का कि ठीक तरीके से काम करता है और फूल फल लाता है।
तो अब दूसरा, इसके बाद अगला काम क्या है कि जैसे वाटर होल्डिंग कैपेसिटी हम लोग नाम सुने होंगे कि मतलब पानी टिकने का क्षमता। जैसे हम खेत में सिंचाई कर रहे हैं, कहते हैं ना कि आज पानी दिए दो दिन में पानी सूख गया, तो ये वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को बढ़ाता है, पानी ठहरने का क्षमता को बढ़ाता है। तो स्वाभाविक है अगर पानी ठीक तरीके से जा रहा है जड़ में तो विकास सही से करेगा। आप ये भी देख लें कि ये ड्रिप पे लगा है, थोड़ा इधर पाइप दिखा दिखाइएगा वीडियो एक मिनट। ये देखिए नीचे आप देख लीजिए, ड्रिप ड्रिप इरिगेशन का इसको पाइप बोलते हैं, उस पर लगा हुआ है। तो अब एक बार पौधा को देख लें किस तरीके से हमारा ये क्रॉप है। इसमें भी सिंजेंटा का ही बीज लगा हुआ है, क्योंकि हम लोग को सिंजेंटा का बीज अच्छा लगता है और जो बीज अच्छा रहेगा हम उसी के बारे में आपको बताएंगे। अब देखिए, अब हम कुछ एक बड़ा चीज़ के बारे में बात करें। जैसे अभी हम बोले थे ऑर्गेनिक कार्बन, तो अब इसमें क्या होता है, जैसे हम खेत में केमिकल का यूज़ करते हैं और ऑर्गेनिक चीज़ का यूज़ करते हैं। वर्मी आता है ऑर्गेनिक के अंदर, हमें ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनिक को बढ़ावा देना चाहिए। ऑर्गेनिक जैसे हम खेत में डाल रहे हैं तो जो खेत में एसेंशियल बैक्टीरिया होते हैं, जैसे जो जीवाणु हमारे फसल के लिए अच्छा होता है वो सब होता है, तो केमिकल देने से वो मर जाता है। और जब हम वर्मी का यूज़ कर रहे हैं तो वो उसको अफेक्ट नहीं करता है। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा वर्मी का यूज़ करें। और ये जो टॉनिक है आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें अपने पौधा पे। अब इसको जान लीजिए किस स्टेज में दिया जाता है। अब देखिए खेत भर गया मेरा, लत्ती से खेत भर भर गया लत से, लेकिन उसमें फूल नहीं आ रहा, तब हम देंगे इसका स्प्रे करेंगे तो फूल गिरेगा। अब सही मात्रा में अमाइनो एसिड जाएगा तो सही, तो इसमें प्रॉपर तरीके से फूल होगा। और पॉलिनेशन सबसे बड़ा रोल प्ले करता है, जब पॉलिनेशन होगा तभी तो फूल और फल दिखेगा। तो ये टेक्निकली अगर देखा जाए तो ये एक ऐसा टॉनिक है जिससे हमारे पौधा में पावर आता है और फूल फल का विकास सही ढंग से होता है। तो अगले वीडियो में फिर हम अगले बीमारी के बारे में बात करेंगे कि किस फसल में क्या बीमारी लगता है, उसमें क्या उसका उपचार है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल Kheti Ghar को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।